सिजेरियन डिलीवरी से बचने के लिए केवल लास्ट में ही कोशिश नहीं करनी है, पूरी प्रेगनेंसी में कुछ ऐसे काम हैं जिनको अगर आप फॉलो करें तो बहुत सरलता से आपकी नॉर्मल डिलीवरी हो सकती है और उन टिप्स को आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। नमस्कार, स्वागत है आपका YouTube mom channel में और आज के अमेजिंग टिप्स आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त असर ला सकती हैं, फ़ायदा ला सकती हैं। तो पूरा देखिए, समझें और छोटी छोटी बातें हैं, याद रखें, हर दिन इनको फॉलो करना है ताकि डिलीवरी बहुत ही सरलता से और सुरक्षित तरीके से हो जाए और नॉर्मल डिलीवरी जो चाहते हैं उनकी भी इच्छा ज़रूर पूरी हो। जो भी महिलाएं नॉर्मल डिलीवरी चाहती हैं उनको सबसे पहले अपने वज़न पे कंट्रोल रखना चाहिए। एक बहुत बड़ा फैक्टर है, इसलिए मैं इसको सबसे पहले आपको बता रही हूँ कि प्रेगनेंसी में अगर आपका वज़न नॉर्मल से बहुत तेज़ी से बढ़ने लग गया तो केवल ये वज़न नहीं बढ़ा, वो अपने साथ गिफ्ट में लाएगा ब्लड प्रेशर, शुगर की प्रॉब्लम और कॉम्प्लिकेशंस, जिसकी वजह से समय से पूर्व भी डिलीवरी करनी पड़ सकती है। इसीलिए तेज़ी से अगर वजन बढ़ रहा है तो खाने में ध्यान दीजिए कि क्या बहुत मीठा खा रहा है, जेस्टेशनल डायबिटीज़ तो नहीं है, और fibre rich low glycemic food आपको खाना है जिससे कि आपको क्रेविंग्स ना हो, वजन तेज़ी से ना बढ़े। अपने डाइटिशियन से, अपने डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। दूसरा जो इम्पोर्टेंट फैक्टर है प्रेगनेंसी में, बड़ी बड़ी बातें हैं, डॉक्टर का इलाज, दवाएं, सोनोग्राफी टेस्ट, वैक्सीन, फ्रूट्स, सबका ध्यान रखते हैं, लेकिन क्या उस फ्री की चीज़ पानी का ध्यान रख रहे हैं जो बहुत आसानी से, बहुत सरलता से मिल रही है? और अगर ये पानी शरीर में कम है, आपका हाइड्रेशन अच्छा नहीं है, तो नॉर्मल डिलीवरी होना बहुत कठिन होता है और आपको प्रॉब्लम भी बनी रहती है, बच्चे के ग्रोथ में भी प्रॉब्लम आती है। सो हाइड्रेशन का बहुत ध्यान रखना। हाइड्रेशन केवल पानी पीने से नहीं, बल्कि फ्रूट्स, जूसेस, खाने में भी सूपी चीज़ें ज़्यादा बनाएं, वाटर कंटेंट पे हमेशा ध्यान रखें। तो वाटर कंटेंट जो आपके डाइट में आ रहा है उस पर अगर आप ध्यान देंगे तो आप डिहाइड्रेट नहीं होंगे, हाइड्रेशन मेंटेन रहेगा और डिलीवरी सेफर होगी। तीसरी चीज़ है स्ट्रेस। पारिवारिक स्थिति, हालात, परिस्थितियाँ, बहुत सारी चीज़ें हैं जिसकी वजह से स्ट्रेस रहता है। तो जो महिलाएं डिप्रेस्ड रहती हैं, स्ट्रेस में रहती हैं, इनको एंजाइटी बहुत ज़्यादा रहती है, फेवरेबल इन्वायरमेंट नहीं मिल रहा है, तो उसको फेवरेबल बनाएं कैसे, इस पर मेरा ऑलरेडी वीडियो है जो कि आपको मजबूत बना देगा और स्ट्रेस को भगाने में बहुत हेल्प करेगा। उसको देखें, स्ट्रेस रहेंगी तो डिलीवरी कॉम्प्लिकेटेड हो सकती है। मेडिकेशन, कई बार आयरन, कैल्शियम, फॉलिक एसिड की जो मेडिकेशन दी जाती है उसको इग्नोर करती हैं महिलाएं कि हम तो बहुत हेल्दी खाते हैं, लेकिन प्रेगनेंसी में न्यूट्रिशनल नीड्स कई गुना बढ़ जाती हैं और वो केवल खाने से पूरी नहीं हो पाती, इसलिए कुछ माइक्रो न्यूट्रिएंट्स के लिए सप्लीमेंट ज़रूर लें। दवाओं को इग्नोर ना करें, समय समय पर अपनी वैक्सीन्स लेते रहें। और लास्ट टिप है कि अपने ब्लड प्रेशर को कंट्रोल रखें, अपने शुगर को कंट्रोल रखें, शुरू से ट्रैक रखें। अगर शुरुआती प्रेगनेंसी में है तो हमारे कई वीडियोस हैं जो शुरू से आपको गाइड करेंगे कि कैसी डाइट रखनी है, क्या चीज़ें खानी है, चुकंदर वगैरह है इनको खाएं। हेल्दी डाइट रखें जिससे ब्लड प्रेशर नेचुरली कंट्रोल रहेगा, क्योंकि एक बार शूट करने पर उसको नीचे लाना बहुत मुश्किल हो जाता है। सो आशा करती हूँ कि आप हमारे और वीडियोस देखेंगे और सारी जानकारी लेकर आप अपने को फिट रखेंगे, अपनी प्रेगनेंसी में अपना पूरा ख्याल रखेंगे। Stay tuned with me, bye bye.